में प्रमोद जब कॉलेज से घर लौटा तो बाहरी दरवाजे पर ताला पड़ा मिला। अंदर खाने की मेज पर कॉपी से फाड़े गए कागज़ पर लिखा था, अब और सहन नहीं कर सकती, हमेशा के लिए अपने घर जा रही हूँ। वो लोग पूरी उम्र मुझे और मेरे बच्चे को पाल लेंगे। कल जो विवाद हुआ था उसी की परिणति थी यह माना कि आज विवाद उग्र हो उठा था, लेकिन इसका यह मतलब तो नहीं कि अपना घर छोड़ दे। मीना के साथ शादी को चार साल हो गए हैं। लव मैरिज की थी हमने, जिसे दोनों परिवारों ने स्वीकार नहीं किया था। हम दोनों नैनीताल में एमएससी में क्लास फेलो थे। जाति बंधन तोड़कर अनजाने ही एक दूसरे के दिलों में जगह बनाई थी। घर वालों के तमाम विरोधों के बावजूद मैं पिछड़ी जाति का था और मीना शुद्ध ब्राह्मण। मैं मानता हूँ कि इस तरह से उसने मुझे पाने के लिए कहीं ज़्यादा त्याग किया था। मुझे याद है फाइनल ईयर के अंतिम दिनों में कॉलेज के पीछे पहाड़ की आड़ में धुंध से लिपटी मीना अलगाव के डर से सहमी हुई थी। उसकी आंखों में आंसू थे। मैंने घर वालों के सम्मान और अरमानों का गला घोंटकर आपको चुना है, कभी मुझसे अलग मत होना। तुम्हारे लिए मैं सब कुछ छोड़ सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ। उसे बाहों में जकड़ते हुए मैंने दिलासा दिया। साथ ही यह वचन भी दिया कि उसकी खातिर अपने घर वालों को भी छोड़ दूंगा। डिग्री लेने के बाद मीना अपने घर चली गई और मैं अपने। लेकिन फ़ोन पर और कभी कभी नैनीताल में आकर दोनों मिलते रहते। बाद में मीना कॉन्वेंट स्कूल में अध्यापिका बन गई और मैं राजकीय इंटर कॉलेज में प्राध्यापक। दोनों के घर वालों ने हम दोनों की दृढ़ इच्छा को ध्यान में रखते हुए अपनी इच्छाओं को दबा डाला और कुछ विरोध करने के बाद विवाह कर दिया। लेकिन यह ताना देने से भी नहीं चूके कि कर लो अपनी मर्जी, दोनों को इसका परिणाम भुगतना होगा। हम अपने भावी संबंधों की मजबूती को लेकर आश्वस्त थे, इसलिए इन तानों का हम पर कोई असर नहीं हुआ। लेकिन जैसा सोचा था वैसा हुआ नहीं। साथ रहने के लिए मीना ने अपना स्थानांतरण मेरे पास करवा लिया। सोचा था कि हम दोनों आनंद का जीवन गुजारेंगे। कृष्णा के आने के मौक़ों पर परिवार वालों के साथ बातचीत शुरू हो गई। मुझे भी होम सिकनेस ने आ घेरा। उनके प्रति मुझे अपने कर्तव्य याद आने लगे। बीच बीच में मैं घर भी जाने लगा और वो लोग भी आने लगे। इस पर मीना ने थोड़े दिनों में अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया। गए बगाए उसके मुंह से विरोध के स्वर फूटने लगे। आखिर कब तक चलेगा यह? मेरे परिवार के लोग हैं, कोई गैर नहीं, उनका अधिकार है मुझ पर। लेकिन आपने तो कहा था कि उन लोगों से कोई वास्ता नहीं रहेगा। जब आपके घर वाले डेरा डालेंगे तो मेरे घर वाले भी जब तक जी चाहेगा यहाँ रुकेंगे।
यह मेरा घर है, जिसे चाहूँगा वही आएगा। हिम्मत हो तो रोक कर देख लीजिए मेरे घर वालों को। मीना ने जल्द ही इस धमकी को चरितार्थ भी कर दिखाया। कारण पहले मेरे भैया भाभी और बच्चे आ गए। जिद में मीना ने अपना पूरा परिवार बुलवा लिया। दोनों परिवारों में ताना-तानी तो थी ही, जून के पूरे महीने खींचातानी बनी रही। जब स्कूल खुलने का समय आया तो दोनों परिवार लौटे, लेकिन महीने भर जो थी वह उबलकर बाहर आ ही गई। थोड़ा सब्र कर लेती तो क्या बिगड़ जाता, अपनी जिद करके ही मानी। घुटन मैंने महसूस की है। पिछले साल की छुट्टियों का हिसाब लगा लो, तुम्हारे ही घर वाले पड़े रहे। न जाने क्या दुश्मनी है मेरे घर वालों से। तुमसे ज़्यादा यह मेरा घर है, मेरे घर वाले आएंगे, तुम उन्हें रोक कर देखो। धीरे धीरे दोनों परिवारों का जमघट लगने लगा। कभी कभी तो दोनों परिवार एक ही समय पर आ जाते। तब हम दोनों में अघोषित युद्ध और बढ़ जाता। अतिथियों के जाने के बाद तो घर में कई दिनों तक वाक्य युद्ध चलता रहता। ऐसे ही दोनों के परिवार के सदस्यों के आने जाने से उपजे तानों व नोक झोंक को समायोजित करते करते चार साल बीत गए। हमारे बीच चल रही तकरार अम्मा बाबूजी और परिवार के दूसरे लोगों से छुपी नहीं रह सकी। पिछले रविवार को जब मैं घर गया तो बाबूजी, अम्मा और बड़े भैया बोले, कैसे जिएगा ऐसे, यह औरत तुझे बर्बाद कर देगी। पीछा छुड़ा जैसे भी हो, इससे तो अच्छा है कि तू यहीं रहकर आ जाकर नौकरी कर ले। आने जाने में थोड़ी परेशानी तो होगी, लेकिन कम से कम मन की शांति तो मिलेगी। मैं चुप रहा। मन में भी इन बातों को लेकर जब वापस मीना के पास लौटा तो वह नाराज बैठी थी। घर में कदम रखते ही बरस पड़ी। पड़ गई कलेजे में ठंडक। सबने जी भरकर मेरी खूब बुराइयां की होगी। उन्हीं से चिपटे रहना था तो शादी क्यों की? मैं उन्हें नहीं छोड़ सकता। तुमने तो घर में जीना हराम कर रखा है। अगर वो लोग अपनापन न देते तो कभी का मर गया होता। तो रहते उन्हीं के पास, यहाँ आए ही क्यों? तुम क्यों नहीं चली जाती? रात दिन मम्मी पापा रटती रहती हो। हमेशा के लिए उन्हीं के पास चली जाओ, मुझे भी शांति मिलेगी। मैं तो तुम्हारी सूर, सूरत भी नहीं देखना चाहता। कृष्ण और नौकरी की खातिर टिका हूँ। मैं बड़बड़ाता हुआ घर से बाहर निकल गया। बाहरी खाना खाकर जब देर रात घर लौटा तो सन्नाटा पसरा हुआ था। मीना बेडरूम में लेटी थी। पता नहीं उसने खाना खाया था या नहीं। खिसखिसाहट में मैंने पूछना गवारा भी नहीं समझा। इसी विवाद से उपजे क्रोध को मीना ने दूसरे दिन मायके जाकर चरितार्थ कर दिया। एक सप्ताह तक मीना की कोई खैर खबर नहीं मिलने पर घर उजड़ा उजड़ा सा लगने लगा। सारी दिनचर्या ही बिगड़ गई। हार कर बाबूजी और अम्मा के पास चला गया और वहीं से आ जाकर नौकरी करने लगा। अपना घरौंदा छोड़ने पर उदासीनता इतनी बढ़ गई कि उसमें दिया बाती करने के लिए भी जाने की इच्छा नहीं हुई। जब मैं अपने परिजनों के बीच पहुंचा था तो घर भरा पूरा लगा था। बड़े और छोटे भैया भी अपने परिवारों के रूटीन में रम गए। ऑफिस से आते तो सीधे भाभी और बच्चों के पास चले जाते। बच्चों को झूले या ट्राईसाइकिल पर बैठाकर जब तक बहला नहीं लेते वे पीछा ही नहीं छोड़ते। ऐसा देख मुझे कृष्णा की याद सताने लगती। मैं अक्सर भाइयों, भाभी और बच्चों के बीच हंसी ठिठोलियाँ देखता, लेकिन उनमें शामिल भी तो नहीं हो सकता था। उनके नितांत व्यक्तिगत आनंद में दखल देना भी ठीक तो नहीं। ऑफिस से आता तो बरामदे पर पड़ी खटिया पर बैठ जाता। बड़ी और मंझली भाभी तभी खाना पीना करता जब उनके पतियों की मर्जी होती। मुझे जल्दी खाने की आदत थी, लेकिन भाभियाँ अपने पतियों को ताजे फुलके खिलाने के लिए टाइम बेटाइम खाना बनाती। अम्मा बाबूजी का परहेजी खाना वे पहले बनाकर उनके कमरे में पहुंचा देती, जिसे खाकर वे दोनों सो जाते। मैं घर में अम्मा बाबूजी के बगल वाले कमरे में बेवजह लोटता पोटता रहता। करीब चार महीने हो गए मुझे मीना से अलग हुए और अपना घर छोड़े हुए। एक माह पहले कॉलेज से अवकाश मिलने पर उस घर में गया तो लगा कि खंडर में आ गया हूँ। फर्श पर धूल की मोटी परत, दीवारों पर उखड़ी पपड़ी, सीलन और बदबू। अम्मा बाबूजी के बड़े घर में सबको अपने अपने घरौंदे की चिंता थी। अम्मा बाबूजी, बड़े भाई भाभियाँ और बड़ी जीजी सभी अपना घर संवारने में लगे हैं। मेरा अपना घरौंदा कहाँ खो गया, यह प्रश्न मेरे अंतस को चीरने लगा। पल प्रतिपल खाए जा रहा है। मीना अभी अपने पति प्रमोद का घर छोड़कर तीन साल के बेटे कृष्णा के साथ मायके आई हूँ। शादी के बाद रोज रोज की कलह से तो यह होना ही था। आज सुबह विवाद की पराकाष्ठा से तंग आकर जब मैंने फ़ोन पर मम्मी पापा को बताया तो उन्होंने तुरंत घर आने को कहा। छोड़ ऐसे आदमी को, हमने तो पहले ही समझाया था बेटा, तू यहाँ आ जा, अपने आप अकल ठिकाने आ जाएगी। मेरे घर पहुँचते ही भैया ने कृष्णा को गोद में ले लिया। मेरा राजा बेटा है, मेरे साथ रहेगा। भाभी भी उसके गाल चूमने लगी। थोड़ी देर तक प्रमोद का सब कोसते रहे, क्या हम अपनी बेटी को पाल नहीं सकते? क्या समझता है वह अपने आप को? ऐसी सीधी और होनहार लड़की मिल गई तो दिमाग चढ़ गया। आदि आदि माहौल शांत होने पर मैं चाय पीने के बाद छत पर चली गई। नीले आकाश में दो पक्षियों का जोड़ा उड़ रहा था। दोनों में कितना प्रेम था। शादी से पहले हम दोनों भी तो ऐसे ही थे। पक्षियों की सामान्यता ने पल भर में मुझे वर्तमान से पीछे धकेल दिया। इस दिन की खुशी को मैं संभाल नहीं पा रही थी जिस दिन तमाम विरोधों के बाद प्रमोद मुझे ब्याहने आए थे। मुझे याद आ रहा है एक दिन जब हम दोनों कड़कती ठंड की रात में कॉलेज के एक प्राध्यापक के घर बच्चे के बर्थडे पार्टी में गए थे। लौटते समय एकांत में हम एक पुलिया के मुंडेर पर बैठकर ठिठुरा ठिठुरता देख उन्होंने मुझे आलिंगन में बांध लिया।
इससे पहले कि ठंड मुझे जकड़ ले, मैं जकड़ लेता हूँ। मैं कसमसाई और आलिंगन और कसता चला गया। उस सुखद अनुभूति को मैं आज तक नहीं भूल सकी हूँ। हम आगे बढ़े तो उन्होंने अपना ओवरकोट मुझे पहना दिया। मैडम, अमूल्य निधि हो तुम। कितने जन्म लिए होंगे तब तुम्हें पाया है। तुम खुश रहो, बस यही चाहता हूँ। मुझे कुछ हो जाए कोई परवाह नहीं। उनके शायराने शब्दों को बीच में ही मैंने हथेली से होठों को दबाकर रोक दिया। आपको कुछ हो उससे पहले मैं मर जाना चाहूँगी। क्या दिन थे वो, घंटों नैनीताल की झील के किनारे पर खड़े होकर पेड़ों और पर्वतों को निहारना, कभी ठंडी सड़क पर धुंध में खो जाना, कभी भोवाले रोड पर कत्थई घास पर पेड़ों के नीचे बैठे रहना और अब कहाँ खो गया वो सब कुछ। मेरी समझ में नहीं आता कि विवाह के बाद क्या लड़की के परिवार वालों और संबंधियों से रिश्ता नाता हमेशा के लिए समाप्त हो जाता है। क्या पति को यह अधिकार है कि वह अपनी पत्नी, बच्चों और घर को अपनी मिल्कियत समझे और इस बात का निर्धारण करे कि पत्नी के परिजन आएंगे या नहीं? लेकिन प्रमोद ने यही सब तो चाहा है और किया भी है। नहीं तो मैं अपना बसा बसाया घर छोड़कर मायके क्यों आती? आखिर तानाशाही और तानों को भी कोई कब तक सहेगा? विवाह से पहले प्रमोद ने क्या क्या वादे नहीं किए थे। तुम रानी बनकर रहोगी, दोनों परिवारों का कोई भी व्यक्ति हमारे परिवार के घरौंदे में घुसपैठ नहीं करेगा। लेकिन कुछ दिनों बाद ही इस समझौते से मुकर गए। वह अक्सर अपने परिवार के बीच जाने लगे और उनके घरवाले भी जब तक हमारे परिवार में हस्तक्षेप करने लगे। मजबूरी में मैंने उस दिन मम्मी पापा और भैया भाभी को बुला लिया। वह सुबह आए और शाम को चले गए। उन्होंने प्रमोद को काफ़ी समझाया भी, लेकिन उन्होंने उसका उल्टा मतलब निकाला। अब तुम अपने घर वालों से मुझे प्रताड़ित कराओगी? मैं दबने वाला नहीं हूँ, घर का मालिक हूँ तो मैं भी अब और सहन नहीं करूँगी। आप हठधर्मिता दिखाओ तो किसके पास जाऊँगी? वो मुझे अपने प्राणों से अधिक चाहते हैं, वो आएंगे भी और आपकी करतूतों को रोकेंगे भी। आपके लिए मैंने सब कुछ छोड़ दिया और अब आप मुझे। मैं तकिए पर औंधा सिर रखकर रोने लगी। अब नौटंकी शुरू कर दी। इन शब्दों ने मेरे आंसुओं की धार और तेज कर दी। सारी रात रोती रही। दूसरे दिन मैं मायके आ गई थी। कुछ दिनों बाद प्रमोद भी अपने परिजनों के पास चले गए थे। यह मुझे एक परिचित से पता चला। मैं मम्मी पापा के घर से बस से जाकर नौकरी करने लगी, लेकिन यहाँ कुछ दिनों में अपनापन खोने सा लगा। भैया भाभी तीनों भैया भाभी और पापा तीनों नौकरी करते थे। सुबह चले जाते, शाम को लौटते। बच्चों को मम्मी और नौकरानी संभालती थी।
एक दिन भाभी काम से लौटी तो नौकरानी पर बरस पड़ी, क्या हाल बना रखा है बच्चों का, ठीक से देखभाल नहीं कर रही हो। अगर दो की जगह तीन बच्चे हो गए तो पापा से कुछ पैसे बढ़वा लो, लेकिन लापरवाही मत बरतो, समझी? और मीना, तुम भी तो काम कर सकती हो थोड़ा, तो सहयोग तुम्हें भी देना चाहिए। मैं चुप रही। मैं भाभी के बदलते व्यवहार को देख हतप्रभ थी। एक दिन जब हवा कर घर आए तो उनके हाथ में लटकती पारदर्शी थैली में आम देखकर कृष्णा जिद करने लगा। भैया ने थैली मेरी तरफ बढ़ाई तो बीच में ही भाभी ने ले ली। एक छोटा आम देते हुए बोली, कई दिनों से बच्चे कह रहे थे तो उनके लिए तो ये भी कम। मीना, तुम भी तो बाहर जाती हो, कभी कभार कुछ चीज़ें ले आया करो। उनकी बात से उतना दुख नहीं हुआ जितना भैया के चुप रह जाने से हुआ। न जाने क्यों प्रमोद का चेहरा मेरी आंखों में तैर गया। घर में सबके अपने अपने कमरे थे। मेरे लिए अम्मा बाबूजी के कमरे के पास स्टोर को खाली कर जगह बनाई गई थी। शुरू में तो सब ठीक था, लेकिन कुछ दिनों बाद ही खर्चे में खींचातानी होने लगी। सीधे मुंह तो नहीं, लेकिन गाहे बगाहे भाभी ने ऐसी स्थिति पैदा कर दी कि घर में वह और मिलजुल कर काम करना संभव नहीं रह गया। मैंने बिना किसी हुज्जत के अपने कमरे और उसके सामने कॉमन बरामदे में अपने जीवन यापन की व्यवस्था कर ली। जिस घर में मैं पैदा हुई, पली बढ़ी, उसी में बेगानी खानाबदोश सी ज़िंदगी हो गई थी मेरी। अपनेपन के सारे रिश्ते न जाने कहाँ तिरोहित हो गए, कहाँ खो गया मेरा अपना घरौंदा, जहाँ तकरार और रूठने मनाने में भी आनंद आता था। शनिवार को हाफ डे था, इसलिए मैं दोपहर में ही स्कूल से आ गई। न रविवार है और उसके अगले दिन तीज का पर्व। घर में घुसी तो वही उदासीन माहौल। भैया भाभी पकवान बनाने में जुटे थे। तीज की तैयारियां चल रही थी। मुझे पूछा तक नहीं। अपना बैग स्टूल पर रखकर कमरे में जाकर सो रही कृष्णा के पास बेड पर औंधी लेट गई। थोड़ी देर में प्रमोद की स्मृतियाँ सताने लगी। मेरी आंखों से आंसू निकलकर तकिए को भिगोने लगे। सो रहे कृष्णा का चेहरा देखा, लगा जैसे प्रमोद लेटे हैं। अचानक मैंने एक दृढ़ संकल्प लिया। उठकर हाथ मुंह धोया और ज़रूरी सामान बैग में रखने लगी। कहीं जाना है? बरामदे में आकर मम्मी ने पूछा। हाँ, सोच रही हूँ अपना घर संभालूं, वहाँ अकेली रहोगी, परेशानी होगी तुम्हें, मम्मी ने कहा। उनके स्वर में अब तक खनक नहीं थी जिसके सहारे उन्होंने मुझे अपना घरौंदा छोड़ यहाँ आने को कहा था। मम्मी, खाली घर भूतों का डेरा बन जाता है। हवा धूप मिलती नहीं, सीलन और बदबू से जर्जर होने लगता है। दो दिन की छुट्टी है, सोचा थोड़ा संभाल आऊँ। कृष्णा भी जाएगा, मैं मैं भी वो भी जाएगा, मेरे बिना नहीं रह सकेगा, सबको परेशान करके रख देगा। मैं जानती थी कि जब अपनी लाडली से कुछ ही दिनों में सब उत गए तो कृष्णा तो उनके लिए एक बोझ ही बनता। मम्मी के साथ हो रही बातचीत भैया भाभी भी सुन रहे थे। अपना ख्याल रखना बेटा, भैया ने भाभी की उपस्थिति से डरते डरते इतना ही कहा। मुझसे नजरें न मिले इसलिए भाभी कृत्रिम व्यवस्था में रमी रही। जाने की कुछ खास तैयारी नहीं करनी थी, असली तैयारी तो करनी थी मन को, और वह इस कैद से उड़ने को तैयार बैठा था। जब मैं अपने घर के पास पहुंची तो शाम घिर आई थी। रिक्शा छोड़ आगे बढ़ी तो अचंभित हो उठी। घर का बाहरी हिस्सा साफ सुथरा था, कमरे की लाइट भी जल रही थी, बाहरी दरवाजे पर ताला पड़ा था। इसका मतलब कोई यहाँ रह रहा था। कोई क्यों, प्रमोद रह रहे होंगे। दूसरी चाबी तो उन्हीं के पास थी, फिलहाल किसी काम से बाहर गए होंगे। अपनी चाबी से ताला खोलकर जब मैं अंदर गई तो घर की सुंदर व्यवस्था को देखती ही रह गई। बेडरूम में साइड में रखे तिकोने स्टूल पर कृष्णा के साथ प्रमोद और मेरा करीब दो वर्ष पहले खींचा हुआ वह फोटो सलीके से रखा था, जिसे मेरे घर छोड़कर जाने से पहले हुए विवाद के दौरान प्रमोद ने क्रोध में सोफे पर फेंक दिया था और मैंने भी उसे उठाना गवारा नहीं समझा। सोते कृष्णा को बेड पर लिटाकर मैं भी उसी के बराबर लेट गई। लगा जैसे घर की दीवारें मेरे आने से खिल उठी और मुझे अपने आलिंगन में लेने को आतुर हो। कितना अंतर था, मायके के घनिष्ठ संबंधी कितने अजनबी थे और इस घर की हर चीज़ में जैसे आत्मीयता बसी हो। आह्वान के अतिरिक्त आंखों में आए पानी में बहुत सी सुखद यादें तैर गई। तभी कॉल बेल ने मुझे चौंका दिया। दरवाज़ा खोला तो आशा अनुरूप प्रमोद थे। करीब चार महीने के बाद हम दोनों ने एक दूसरे को देखा था। हम दोनों ही कुछ क्षण एक दूसरे को देखते रह गए। मुझे विश्वास था कि जिस तरह मैं अपने घर वापस आ गया हूँ, उसी तरह तुम भी अपने घर जरूर लौटोगी, इसलिए पूरे घर को सजाकर तुम्हारा इंतजार कर रहा था। प्रमोद ने मुझे अपने बाग में बांध लिया और मैं भी उनकी बाहों में सिमटती चली गई। आंखों में खुशी के आंसू लिए यह सोचने लगी कि यह कौन सा रिश्ता था जो मुझे अपने माँ पिताजी और भाई के रिश्ते से भी कहीं अधिक मजबूत और आत्मीयता लग रहा था। तो दोस्तों, आपको आज की कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।